हलो फ्रेंज शेया नपूनेश्वर में आपका बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ पावित्रा और फ्रेंज आज मैंने बनाया है गूर्थ खिर मतलब गूर्थ से बना हुआ खिर इसे आप एक हेल्दी और टेस्टी एनेज़ी ट्रिंक पर कह सकते हो इधे के फ्रेंज इसक दूद किर बनाने के लिए मैंने लिया है फूल प्रेंज ग्यास पर दूद को चड़ा दिया है और फ्रेंज को मीडियम रटा है तो फ्रेंज यह वन लीटर दूद है इसे हम गलाक कर आफ लीटर करना है तब तक हम इसे पकाते रहेंगे और इसे इसी तरह चलाते रहना चाहिए देखिए यह भी 30 परसेंट गल चुका है दूद अभी 40 परसेंट गल चुका है किनारों पर जो भी मलाई लगी है उसे हम निकाल देंगे हमारे दूदखिर बनके तयार है अभी इसमें हम चिरोंची डालेंगे चिरोंची को डालकर और तीन मिनिट पकाएंगे अभी इसे डालकर अभी तीन मिनिट पकाएंगे अभी दूद पक चुका है हम इसमें डालेंगे शुगर शुगर डाल नहीं ग्यास को आफ करें इलाइची कोड़र तो हमारे दूदखिर बनके तयार है तो फ्रेंट्स आपके घर में कोई स्पेशल गेस्ट आए तो इस दूदखिर को बना के पिलाएए तो इससे आपकी इंप्रेशन और भी बढ़ जाएगी और गेस्ट भी खुश हो जाएगे तो यह रेसिपि आपको कैसी लगी और अच्छी लगी तो लाइक करें शेर करें और सब्स्ट्राइब भी ज़रूर करें धन्यवाद अन्यवाद